कहानी इस खबर से शुरू होती है कि श्री ब्रैंटली मल्लार्ड की एक रेल दुर्घटना में मृत्यु हो गई है। श्री मल्लार्ड के मित्र रिचर्ड्स ने सबसे पहले ये चौंकाने वाली खबर सुनी और उन्होंने तुरंत मल्लार्ड परिवार को सूचित किया। श्रीमती लुइस मल्लार्ड को हृदय रोग है, इसलिए श्रीमती मल्लार्ड को उनके पति की मृत्यु के बारे में सूचित करने में बहुत सावधानी बरती जाती है। दिल पर पत्थर रखकर लुइस की बहन को इस घटना के बारे बताने को कहा जाता है। लुइस की बहन ये भयानक समाचार बताने की ज़िम्मेदारी लेती है। कुछ समझाए हुए धीरे धीरे वह सारी घटना अपनी बहन को बताती है। श्रीमती मल्लार्ड पूरी तरह से टूट गईं। वह दुख से पागल हो जाती है। उसकी आँखों के सामने अंधेरा छा जाता है और वह कुछ बोल नहीं पाती और वहाँ से उठती है और अपने आप को बेडरूम में बंद कर लेती है। सभी को चिंता होती है। अपने कमरे की खुली खिड़की के पास एक कुर्सी पर बैठकर वह शारीरिक रूप से थकी है, नीले आकाश की ओर देख रही है और सोच रही है कि यह क्या हुआ। वसंत की हवा में आने वाली बारिश, ताज़ी हरियाली और फूलों की महक आती है। कहीं गौरैया चहचहा रही है। मैं थोड़ा शांत हो चुकी है। बीच बीच में सिसकियां लेती रहती हैं। उस दृष्टि में बुद्धि और ज्ञान का कोई चिन्ह नहीं है। वह बिल्कुल शांत हो जाती है और डर के साथ इंतजार करती है कि उसके साथ बाद आगे भविष्य में क्या होगा। जो कुछ भी उसे डुबाने की कोशिश कर रहा है, उसके चंगुल से वह खुद को मुक्त रखने के लिए संघर्ष करती है। वह लड़ती है और जीतती है। अपनी अर्धचेतन अवस्था में वह सोचती है कि मेरे लिए शायद ये सही है, आखिरकार मैं आज़ाद हूँ, उसका पहला विचार है। वह सोचती है कि उसका पति दयालु होते हुए भी उससे कभी सच्चा प्यार नहीं करता था। वह उसके साथ घुटन और निराशा महसूस करती थी। वह उससे कभी उसकी मर्जी नहीं पूछता, बस अपनी मर्जी चलाता है। हाँ, वह खुश थी उसके साथ, लेकिन जो उसको चाहिए था वह उसने उसे कभी नहीं दिया, बराबरी और स्वतंत्रता। और लेकिन अब जबकि वह मर चुका है, वह आज़ाद हो सकती है। उसकी बहन बाहर से अपनी बहन से दरवाज़ा खोलने की विनती कर रही थी। लुइस चिल्लाती है कि वह ठीक है और उससे कहती है कि वह उसके लिए चिंता न करे। वह गर्मी, सर्दी, बसंत और सभी मौसमों में बिना किसी रोक टोक या उदासी के अकेले आनंद लेते हुए खुद की कल्पना कर रही थी। अचानक वह उठती है और दरवाज़ा खोलती है और अपने आप को संभालते हुए अपनी बहन के साथ सीढ़ियों से नीचे चलने लगती है। लेकिन जब वह नीचे की सीढ़ी पर पहुँचती है तो कोई बाहर से चाबी से दरवाज़ा खोलता है। दहलीज पर श्री मल्लार्ड शांति से अपना छाता लेकर खड़े थे। पता चला कि जहाँ हादसा हुआ था, वहाँ से वह काफी दूर था। किसी ने उसका नाम मृत व्यक्तियों की सूची में गलती से ही डाल दिया था। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। उसने बहुत कुछ सोच लिया था आगे वह कैसे अपनी जिंदगी जिएगी बिना रोक टोक के।
लेकिन उसे दोबारा देखने के सदमे से लुइस की तुरंत मौत हो जाती है। क्या थी वजह मौत की? जब डॉक्टर आते हैं तो वे कहते हैं कि उसकी मृत्यु हृदय रोग के कारण हुई।